हाई गाईज गुड इविनिंग कैसे हैं आप सभी स्वागत है आपका एक बार फिर से आन अकाडमी पर येस तो जैसे कि आप लोगों को पता है हम बेसिकली शुरू कर रहे हैं यहां पर कुछ चो कॉंसेप्स मुझे लगता है कि सबसे जादा इंपॉर्डेंट है हमारे एक् के लिए तो उसके हमने questions तो बहुत सारे कर लिये हैं but again what I feel is कि थोड़े बहुत topics जो हैं जो most important one होते हैं उनको हम जल्द से जल्द as a concept जी हां एमसेड या कोई भी law inference examination जिसमें आपको जीके आता है और साती सा जीके के यहां पर आपको देखने को मिलता है history तो यह सभी जो है यहां पर detail में हम cover करने वाले जी तो यह हमारी यहां पर aim होगा and आप लोगों को बता देते हैं कि जीके history में जैसे की modern industry अपसे important होता है मैंने इस बात के बात करते हैं तो इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं जैसे कि मैंने आपको बताया modern industry में सबसे important जो है वो 1857 के revolt से ह की शुरुवात आपको करनी है मुझे कई बच्चों ने इसके बारे में पूछा भी ता मेसेज में भया अगर हम history पढ़ना चालू करते हैं तो हमें कहां से शुरू करना चाहिए तो मैंने जो है कहा था कि 1857 से आप शुरू कर सकते हो and फिर उसके आगे आप कारवही कर सकते अब 1857 के बाद जो important event होता है वो है Indian National Congress का formation ठीक है however इसको हम fringe topic की तरह लेकर ही जल्दी से जल्दी बढ़ लेंगे क्योंकि इसमें केवल 2-3 facts है जो हमें पता होने चाहिए फिर जो बहुत important fact आता है वो आता है about the extremist अंजी डॉली यह वही है मंगल पांडे जी की movie वाला फिर इसके बाद जो सबसे important चीज़ आती है वो है extremists और moderates की बीच की लड़ाई और यह जो आपके extremists और moderates की बीच की लड़ाई होती है तो उससे पहले हमें जानना होगा कि extremists कौन थे moderates कौन थे कैसे इनकी लड़ाई जो है वो होना शुरू हुई फिर कैसे जो है हमारे यहां partition of Bengal किया गया ठीक है फिर partition of Bengal जो हुआ है उसके बाद क्या हुआ partition of Bengal के बाद आपको पता है कि हमारे हां Congress split हुआ ठीक है Congress split मतलब Congress के अंदर ही यह दो लोगों ने इन दो लोगों के बीच बटवारा हो गया था चुकि यह पतावारा हुआ था Congress उसके बाद बहुत कमजोर union की तरह देखने को मिल रही थी इसलिए यह बहुत बड़ा event है और यह हुआ था in the year 1907 ठीक है तो इससे जुड़े हुए facts जो है हम पढ़ेंगे फिर हम आगे आएंगे और हम पढ़ेंगे about the कोमा गाता मारू incident कोमा गाता मारू चीक है तो कहने का थाथ पर यहां पर यह है कि इस प्रकार से हम topics को आगे जल्दी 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 खतम गरते जाएंगे ताकि आपके examination perspective के लिए जो चीज़े important हो उनको मैं यहां पर जादा से जादा आपको cover करा दू यह हमारा event यह हमारा task रहेगा यहां पर चीक है so I hope हम सभी इस चीज़ में aligned है please इन बच्चों ने मुझे यहां पर follow नहीं किया है आपको follow बटन दिख रही होगी teacher के नाम के बाजू में उसको आप follow कर लिजेगा ताकि आपको on academy के app पर notification भी आता जाए साथी साथ आपने telegram को follow कर रखा होगा नहीं किया है तो कर लिजेगा that is being aditya rai यहां पर आपको हर एक class का link जो है वो मिलता रहेगा तो आप कहीं से भी class को miss नहीं करोगी अगर notification नहीं आया तो वहाँ मिल जाएगा वहाँ नहीं मिला तो notification आ जाएगा तो हम technical glitches की वज़र स अपना नुकसान होने नहीं देंगे बट राधर हम यह ensure करेंगे कि हमारी class जो है वो अच्छे से होती जाए ठीक है क्या इसको note down करना important है yes आज मैं आपको बता रहा हूँ 1857 हम इतने अच्छे से पढ़ लेंगे revolt of 1857 कि फिर आपको इस हिंदुस्तान के किसी भी कानून किसी लिखने के जुरूत नहीं है जब मैं लिखने के लिए आपको बकाइदा टाइम दूँगा उस समय आप लिखेगा and क्या लिखना important है सर हम screenshot नहीं ले सकते हम फोटो नहीं ले सकते हम इस सब नहीं कर सकते मत करना यह I would request क्योंकि मैं बता रहा हूँ बहुत photos बहुत screenshots बच्च बाते कर लें कि हम इसको जो है करके रखेंगे बाद में revise करेंगे ऐसा नहीं होगा ठीक है तो चलिए तो आप जो इन बच्चों ने नया नया जोइन के उन सभी को पूरा process समझ में आ गया होगा बीच बीच में मैं आप लोगों से question पूछता रहूंगा and जब questions पूछूँ ठीक है और आपको बोलना है ए हाई सर बी वेरी हाई सी सुपर डुपर हाई और डी नॉट अट अट अल हाई ठीक है तो इस तरीके से चार option है पूल आपके सामने आ रहे हैं यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं देखो नीचे आ रहा होगा सभी को पूल वेरी गुड तो यहाँ पर कुछ बच्चे हैं जिनका जिनका जो जोश है वो उतना जादा हाई नहीं है अभी बागी बच्चों कर सुपर डुपर हाई हो चुका है ठीक है तो इस प्रकार से आप लोगों को पूल यहाँ पर देखने को मिलता है तो इस पूल की मदद से भी हम जो है इंटराक्टिव तरीके से बात्चीत यहाँ आपर कर सकते हैं ठीक है चले अब करते हैं कारवाही को शुरूर यहाँ पर हम बात कर रहे हैं अबाउट 1857 का रिवॉल्ड जानने से पहले थोड़ अजा हमको बैक्डराउंड में जाना पड़ेगा और बैक्डराउंड में आप जाओ गे तो आपको पता चलेगा इट वस बेसिकली 1680 जब हुआ क्या था कि जो हमारा यूरोपियन एरिया था वहाँ पर इन लोगों को अब लगा कि हम थोड़ा सा डिवलप हो गए हैं और हमको अब जाना चाहिए दूसरी कंट्रीज में उनको एक्स्प्लोर करने के लिए और हम इंटरनाशनल ट्रेड जो है वो करना चाहते हैं इसी चीज़ के चलते चूकि वहाँ शिप बिल्डिंग जो है वो बहुत स्ट्रॉंग हो ग जाली लोग जो हैं जिनको हम पॉर्चुगीज केते हैं ये इंडिया की तरफ बढ़ना शुरू किये और ये आकर बढ़ियां इंडिया में रिसाइड किये कुछ समय राजाओं से मिले उनको अच्छा तौफा दिया और फिर उन्होंने ये पाया कि यार इंडिया में अगर हम जाते हैं तो वो तो सोनी की चिडिया हैं इतने सारे उसमें आपको देखने को मिलेंगे कि हमारे हाँ मसाले थे, हमारे हाँ स्पाइस थे, हमारे हां कार्डमम थी और ये सब चीजे वहाँ पर बहुत जरूरी थी क्यों जरूरी थी क्योंकि जैसा कि आपको पता है वो थोड़ा सा थंडा एलाका है तो वहाँ पर इन लोग क्या करते हैं कि इनके यहाँ पर मीट का सेवन बहुत जादा किया जाता है बट चुकी मीट का सेवन किया जाता है नॉन वेजेटरियन फूट खाया जाता है उसको प कर्शित होकर तो पहली कोशिश जो करी गई थी वो करी गई थी 1498 में जब वासको डिकामा जो है हमारे हाँ आए थे बट फिर फुल फ्लेजडली जो है वो 1600 से हमारे हाँ आना इन्होंने regularly शुरू कर दिया Britishers हमारे यहाँ आते हैं आने के बाद वो हमारे यहाँ establish करना चाहते हैं एक company जिसका नाम क्या था? East India Company अब यह East India Company क्या थी? क्या यह British सरकार की company थी? नहीं, जैसे आप लोगों को पता है हमारे इंडिया में Reliance है, Tata है वैसे ही, वहाँ पर भी बहुत सारी अलग-अलग companies थी, जो की जाना चाती हैं थी बाहर trade करने के लिए तो East India Company नाम के company थी, जिसको British Charter जो है, वो मिला था याने की आदेज जो है, वो मिल गया था रानी के द्वारा, कि आप जा सकते हैं, और आप trade कर सकते हैं इंडिया में तो अपनी इस monopoly को लेते हुए East India Company इंडिया में आई इसने trade करना चालू किया जब ये trade करना चालू कर रही थी तो उसको पता चला, कि अगर ये यहाँ से कुछ मसाले या यहाँ से clothes या कुछ भी चीज trade करके अगर ले जाते हैं तो उसको कम से कम 10 गुना price में 10 times ती price ले जाकर वहाँ पर ये बेच सकते हैं क्यों? क्योंकि यहाँ पर वो goods आपको cheaper मिल जाते थे और वहाँ पर जाने के बाद क्या होता था उन goods की value बहुत ज़ादा बढ़ जाती थी तो इन सभी कारणों की वज़ों से trade का यहाँ पर बहुत ज़ादा potential देखने को मिला and ये करते गया थे क्या इनका जो ये trade होता था उससे हमको कुछ नुकसान था? नहीं, हमारे लिए तो अच्छी बात थे हम कहते हैं कि भईया हमारे यहां से goods को export करो जादा से जादा क्योंकि उससे हम B.O.P कमा पाएंगे लेकिन इस समय भी हम बड़े खुश थे लेकिन फिर क्या हुआ हमारे यहां आपसी रंजिशों ने Britishers को एक मौका दे दिया किस चीज की रंजिशे? सर एक दूसरे के ऊपर अटाक करने की रंजिशे जो राजाओं की थी उनकी वज़ह से Britishers को मौका मिला किस चीज का एक सहयोग बनने का यह जताने का कि हम आपके सहयोग के लिए हैं क्योंकि Britishers जो इंडिया में आए थे East India Company जो आई थे High Radha तो उसकी एक बहुत बड़ी शक्ती थी क्या शक्ती थी? उसकी फॉज Britishers had a mighty फॉज उनके पास इतने सारे आम्स थे, अम्यूनिशन्स थे वेल ट्रेंड आमी थी उनकी जो आमी थी वो प्रॉपर्ली डिसिप्लिंड आमी थी तो चुकि उनकी फॉज इतनी ज़ादा डिसिप्लिंड थी उनकी फॉज इतनी ज़ादा mighty थी तो हमारे आंके राजाओं को उन्होंने ओफर देना चालो किया और उस ओफर को हम क्या कहते है Subsidiary Alliance Subsidiary Alliance ये Subsidiary Alliance क्या था? सिर्फ समझो अभी सब कुछ लिखा है मैं लिखवा दूँगा Subsidiary Alliance क्या था? Subsidiary Alliance में बिडिशर ये कहते थे Suppose करिए ये एक राजा है जिनका नाम है राजा XYZ तो इनसे कहते थे हम आपके याँ एक अपनी फॉज की शोटी सी टुकडी जो है वो station करेंगे यानि वो आप क्या रहेगी जिस एरिये में इन लोग रहेंगे उसको क्या कहा जाता था? Garrison Garrison जहां पर Forge के लोग रहते थे उसको Garrison नाम दिया गया था तो ये टुकडी आप क्या रहेगी? इस टुकडी को खाना, पानी और इनकी salary आप दोगे प्लस ये service प्रोवाइड करने के लिए आप East India Company को royalty भी दोगे जैसा कि शाक टैंक में आप लोगों ने royalty के बारे में सुना होगा आज कल बहुत वैसे ही तो इसकी चक्कर में राजा महराजाओं के लगता था अरे वाँ हमको अपनी आर्मी का खर्चा नहीं करना बड़ेगा हमारे पास एक दूसरी फॉज है जो की इतनी सुपर पावरफुल है अगर हम पे किसी ने अटैक किया तो ये हम पे हमारे बिहाग पे लड़ेगी तो वो क्या करते थे सारे resources देना शुरू कर देते थे However, इसका एक और clause था अगर आप हमको ये जो resources तै हुए हैं ये नहीं provide करवा पाते हो तो फिर क्या होगा तो वैसी स्थिति में आपको अपने समराज का एक जमीन एक land हमारे नाम करना पड़ेगा और जैसे ही आप जमीन को हमारे नाम करोगे तो उस पे basically जो दीवानी rights है वो हमारा हो जाएगा What do you mean by दीवानी rights? कोई बता सकता है प्लीज? Administrative rights? नए विड़शाज बहुत शातिर आदमी थे उनने बोला administration की चिकल्लस मतलो कि यहाँ पानी आ रहा है नहीं आ रहा है खाना आ रहा है नहीं आ रहा है हमको उसकी चिकल्लस नहीं चीए उन्होंने क्या किया? दीवानी rights लिए Yes, वंचू The power to collect taxes Tax collect करने का उन्होंने बोला हम tax collect करेंगे और थोड़ा सा हिस्सा आपको भी दे देंगे बागी हिस्सा हम रख लेंगे तो यहाँ पर Yes, लगान यहाँ पर Britishers ने क्या किया? एक तरीके से Britishers ने यहाँ पर उस territory से पैसा लेना भी शुरू कर दिया despite of the fact कि उसके बदले में कोई और extra service नहीं प्रवाइड करनी पड़ेगी administration देखने के लिए राजा है लेकिन cable और cable उस particular administration को के taxes को वसूल करने का power किसके पास है? वो power होगा यहाँ पर इनके पास तो यहाँ पर हमने यह चीज़े समझ लिए अब देखो क्या खेल हुआ यह है आपकी Indian territory यह है आपका Great Britain ठीक है? होता गया था पहले trade में बिडिशर आदमी यहाँ पर लेकर आता था बहुत सारा gold किस चीज़ के लिए? खरीदने के लिए खरीदने के लिए goods को और यहाँ से लेकर जाते थे goods तो इसमें हमें कोई नुकसान नहीं था हम Indians इस चीज़ से बहुत खुश थे आप आईए पैसे दीज़ गोल्ड दीज़े और हमारे आसे समान लेकर जाए हमाई ले तो अच्छा था लेकिन फिर जो बिडिशर ने यह सारी की सारी territories को हत्याना शुरू किया थ्रू दी सबसिडरी अलाइंस उसके चलते क्या हुआ अब बिडिशर आदमी को यह गोल्ड जो है वो लाने की आविशक्ता पड़ती ही नहीं थी क्योंकि अब यह क्या करते थे अब यह यहाँ पर ही इसी given territory में से इसी given territory में से यह क्या करने लगते थे यह यहाँ से tax collect करते थे इस tax से collect किया हुआ पैसा यहाँ पर ही traders को देते थे और फिर यहाँ से वो goods जो है वो ले जाते थे यहने let's suppose अगर पहले एक good उनको यहाँ पर 10 रुपे का पड़ रहा था क्योंकि उनको gold देना पड़ रहा था और वहां जाकर वो उसको 100 रुपे का बेच रहे थे अब वो कितने का पड़ रहे है 0 रुपीस का Why? Because the money is being collected from the territory of India only and आपकी initial cost 0 होगी साथी साथ यह जो administration में पैसा लग रहा है ship को लाना यहाँ पर officers की salary वो सब भी आप उसी से दे पा रहे हो और केवल और केवल यहाँ जाकर आप उसको बेच रहे हो इतना जादा इतना जादा profit जैसे ही दिखा तो ब्रिटेन में और भी जादा लोग जो है वो कहने लगे कि हमें भी जाना है और इंडिया में ट्रेड करना है However, जब यह सारी कारवाही चल रही थी उसी समय होता यह है कि इससे हमारे यहाँ जो बिडिश आर्मी की फॉज इस्ट इंडिया कंपनी की फॉज जिसको हम यहाँ पर अभी बिडिश आर्मी बोलेंगे यह आर्मी की फॉज में लोगों को अपॉइंट भी किया जाने लगा याने हमारे हिंदुस्तान के ही लोग इस पर्टिकलर फॉज में जाकर अपॉइंट होने लगे ठीक है, वेरी कुट, अच्छी बाते सरी अपॉइंट तो हो सकते थे लेकिन ये कभी भी higher rank पे नहीं जा सकते थे बहले ये कितनी भी महनत कर लें ये कभी higher rank पे नहीं जा पाएंगे याने ये कभी भी आपके colonel, brigadier इस फॉज पे नहीं इस rank पे नहीं जा पाएंगे जहांपर commanding का power होता है और साथी साथ इनका जो treatment है वो भी बहुत बुरी तरह से किया जाता था फौज में इनके साथ बहुत गलत बरताफ किया जाता था ऐसी अव्वा भी फैली थी कि जो फ्लार था येस, for a secure job बच्चे जी जो फ्लार हुआ गरता था आटा जिससे इनको खाना दिया जाता था ऐसी बाते भी बोली गएं कि उस फ्लार में हड्डियों को पीस कर मिलाया जाता था साथी साथ एक जो सबसे तकालीन चीज थी वो क्या थी जो ब्रिडिश आर्मी में सबसे तकालीन इमिजेट एफेक्ट हुआ था वो हुआ था मंगल पांडे जी के साथ अब इसके बारे में समझ लेते हैं आप लोगों ने एनफील्ड के बारे में तो सुना होगा रॉयल एनफील्ड ये बाइक्स का हम उस एनफील्ड के बारे हम बात नहीं कर रहे हैं बट अब ही हम बात करने हैं एक एनफील्ड गन की ठीक है अब ये गन थी Enfield नामक, इस गन में लगता था cartridge, cartridge याने की गोली, अब उस गोली को चलाने के लिए क्या करना पड़ता था, आपको अपने मूँ से उसको ऐसे थीचना होता था, और फिर उसको आप fit करते थे और फिर गोली चलती थी, ठीक है, लेकिन हुआ ये कि वो जो cartridge थी इस cartridge में ये कहा गया कि गाई और सूर का जो mass होता है, fat, उस particular fat का grease बना के लगाया गया था, अब चूकी इसमें गाई और pig का जो fat है वो लगा था, इसलिए जो हमारे Indians थे, जो religious थे, जो फॉज में थे, उनको ये चीज अपने religion के विरुद लगने लगी, और चूकी ये उनके religion के विरुद थी, उन लोगों ने इस चीज को करने से मना कर दिया, लेकिन उसके बावजूर, एक commander ने जो है, बहुत बुरी तरह बरताब अपने सिपाई के साथ किया, सिपाईयों के साथ किया, और जिसमें मंगल पांडे जी भी, वहाँ पर ही खड़ मंगल पांडे जी ने एक effort किया, क्या किया, उन्होंने gun उठाई, और अपने commander को add the spot, on the spot, commander को shoot कर दिया, सोचो क्या जिगरा होगा बंदे में, तब ही हम कहते हैं, मंगल, मंगल, मंगल पांडे, तो इतना बड़ा step इनके द्वारा लिया गया, अब जैसे ही इनके द्वारा ये step लिया गया, इनको सभी को उठाकर, उनको और उनकी पूरी की पूरी command को उठाकर जेल में डाल दिया गया, अब जैसे ही इनको जेल में डाला गया, अब हुई असली कहानी शुरू, जैसे ही इनको जेल में डाला गया, तो एक तरफ से पूरे के पूरे हिंदुस्तानी, जो की फॉज में थे, इन सभी को लगने लगा कि अगर इनको फासी पे चड़ाया गया, अगर इनके साथ गलत किया गया, तो सरी ये कल को हमारे साथ भी कर सकते हैं, तो अब हम सब को क्या धोना होगा, एक जुट होना पड़ेगा, चुकी इनों ने डिसाइड कि हम सब को एक जुट होना होगा, ये सभी आते हैं, और आधी रात में इनों ने इस जेल को तोड़ा, और सभी लोग कहां पे हुआ था ये पूरा इवेंट, मेरट, और ये सभी लोग मेरट से भागते हुए पहुँचते हैं कहां, पूरी रात ट्रैवल करके ये पहुँचते हैं दिल्ल क्योंकि पता ही नहीं था जाना काई, लेकि नहीं पहुँच जाते हैं दिल्ली, दिल्ली क्यों गए, उसके पीछे भी कारण है, दिल्ली इसलिए गए जी, क्योंकि बिडिशर समराज के आने से पहले, जो सबसे बड़ा समराज हमारे यहां चला करता था, that was the मुगल समराज चीक है, अब चूकी हमारे यहां, मुगल समराज जो चलता था, मुगल समराज के जो सबसे लास्ट रूलर थे, उनको हम कहते हैं, बहादुर शाटू, बहादुर शाटू, और यह बहादुर शाटू की कहानी भी थोड़ी सी ऐसी होगी थी, क्यों, क्योंकि वो मिचारे जिदे-जादे थे, औरंगजेग उनको कहा जाता था, कि वो लास्ट फियर्सफुल लीडर ऑफ दी मुगल एंपायर थे, उसके बाद धीरे-दीरे मुगल एंपायर डिकलाइन होने लगा, तो बहादुर शाह जो टूथ है, या बहादुर शाह जफर भी इनको कहा जाता है इनको बिडिश आर्मी ने कहा था, देखो साथ, हमको आपसे लड़ने का मतलब नहीं है कोई, आप एक काम करिए, वैसे भी आप भुजर्ग होगे, आप बढ़ियां अपने रेड़ फोर्ट में रहिए, हम जो है, आपको हर मैने पेंशन जो है, वो भिजवाते रहेंगे, और फौज पहुंचती है, और कहती है, कि राजा साब को बुलवाईए, तो जो उनके सैनिक होते हैं, वो पहले तो मना करते थे, लेकिन फिर वो बताते हैं कि किस प्रकार से आ रहे हैं, कहां से आ रहे हैं, तो बाहदर शाजी को जो है, उठाया जाता है, बाहदर शाजी उ होगा तो फिर इस चीज के चलते क्या हुआ इस चीज के चलते फाइनली जो बहादर शार टू थे इनको उठाया गया था एंड फिर उठाने के बाद इनको लगा कि यार ये अच्छा हो सकता है मैं वापस से पूरे हिंदुस्तान का राजा बन जाओं तो इन्हों ने क्या किया पूरे हिंदुस्तान के छोड़े छोड़े राजा जो थे उन सभी को लिटर लिखा लिटर लिखना चालू किया कि आये एक जुट होना है और फिर यहां से जो चीज की शुरुवात हुई उसको कहते हैं 1857 की क्रांती या फिर The Revolt of 1857 अब यह जो 1857 की क्रांती हुई इसको अनागलग नामों से जाना जाता है कुछ लोग जैसे कि वीर सावरकरजी जो है उन्होंने इसको नाम दिया है First War of Independence However बहुत सारे ऐसे Scholars हैं जिनका यह कहना है कि यह War of Independence नहीं था बट रादर यह केवल और केवल Revolt था जिसको आप एक तरह से Sipoy Mutiny कह सकते हो Sipoy Mutiny What do you mean by Sipoy Mutiny Sipoy Mutiny का मतलब जब आपके देश की फौज आपके खिलाफ खड़ी हो जाए That is Mutiny तो कहने हैं कि सैनिको के द्वारा की गई Mutiny ही तो थी तो इसको हम First War of Independence जो है वो Consider नहीं करेंगे तो इस तरीके से अलग अलग जो हैं यहाँ पर आपको तर्क दिये गए However यह केवल यहाँ पर ही नहीं रुका इसके बाद अलग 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 राजा कानपूर में लखनव में बेगम हजरत महिल या फिर हमारे जो हैं दिल्ली में ऐसे अलग अलग जगे जहासी की रानी यह सब जुड़ने लगे बढ़ जो एक चीज सब से हम सभी का दुश्मन एक है दाट इस दब्रिडशन हावेबर सब येस आयूशी गरी भरे हुए थे कब से सारे के सारे भरे हुए थे और क्यों भरे हुए थे वही चीज आज हमको यहाँ पर जानना है कि आखिर ऐसा क्या हुआ था ठीक है? I hope यहाँ तक यह मने आपको बैग्राउंड दिया थाकि आपको चीज़ा रटनी ना पड़ें आटोमेटिकली याद होने लगेंगी जब आप कहानी देखोगे जी अभी मत लिखना प्लीज रिक्वेस्ट है सबसे पहले हम फोकस कर रहे हैं किस चीज़ पे पोलिटिकल कॉज़ेस बेसिकली जब स्कॉलर्ज ने इसको पढ़ना शुरू किया कि आखिर क्यों इतने जादा डिस्प्यूट्स जो है वो हुए अठारो संदावन की क्रांती क्यों हुई तो उसके पीछे के कॉज़ेस को जानने की कोशिश करी कि क्या कारण़े तो यह कारणों को अलग-अलग हिस्थों में बाठा गया फ़ूर एक्जांपल सबसे पहला हिस्था जो है ताट इस डिडी पॉलिटिकल कॉस पॉलिटिकल राजने ते क्या-क्या की कारण़ पी जिनकी वजह से यह हुँआ तो सबसे पहला राजनेतिक कारण मैंने आपको बताया that was the subsidiary alliance subsidiary alliance क्या था subsidiary alliance subsidiary alliance was जहां पर बेडिशर क्या करते थे अपनी आर्मी को किसी एक राजा कहां station कराते थे and फिर अगर राजा पैसे नहीं दे पाता था तो उनको displace कर दिया जाता था उनको उनके सामराज जिसे हटा दिया जाता था clear clear किसी को इस पारे में कोई दिक्कत इसके हलावा there was one more policy which is known as the doctrine of lapse policy क्या कहती है doctrine of lapse and यही वो policy है जिसके against जहासी की रानी ने आवाज उठाई थी what do you mean by doctrine of lapse कोई बता सकता आप में से anybody जिसका सन नहीं होगा if a ruler doesn't have a hair कह रहे हो आप लोग बट उतना जादा सही नहीं थोड़ा सा यहां पर कमी है इस चीज में Lord Dalhousie then it will be acquired by Britishers okay empire real sun yes Shruti अब Shruti आई ना सही point पे doctrine of lapse जो है basically किस चीज के बारे में बात करता है doctrine of lapse यह कहता है कि अगर there is a person अगर there is a person who does not have a natural legal hair natural legal hair और natural legal hair में भी sun अगर उनका खुद का बेटा ना हो जो की naturally bond हुआ है तो फिर उनका जो समराज है वो Britishers के हातों में चला जाएगा इस चीज को कहा जाता है doctrine of lapse अब यह हो गया सर एक कारण दूसरा कारण था discontent and dissatisfaction क्योंकि अब जो राजा लोग थे पहले अपने आजादी से काम किया करते थे लेकिन अब चोकि बिडिशर आदमी इतना strong हो गया था तो जो राजा थे वो अपनी आजादी खो बैठे थे उनको बहुत सारे decisions अपने free मन से वो नहीं ले पाते दे जी हाँ शुरूती चीक है तो ये एक सबसे बड़ा कारण था ये मैंने आपको doctor of labs बता दिया then was this one annexation of princely states बहुत सारे princely states थे जिनको एक-एक करके क्या किया जा रहा था acquire किया जा रहा था जैसे कि सतारा जो है उसको acquire किया गया नाकपुर को किया गया जहासी को किया गया इन सभी को चुकी acquire कर रहे थे तो इनके मन में अब ये बैट गया था कि हमसे हमारा सामराज छीना गया है इसके अलावा जो भी Britishers जो भी Mughals थे उनके तरह बहुत humiliating behavior किया जा जा था वैसे अगर देखा जाए तो इनके जस पहले Britishers के आने के पहले Mughal Empire ही तो सबसे बड़ा था लेकिन जब Britishers इंडिया में आए तो उन्होंने दीरे-दीरे करके Mughal Empire को किसी भी प्रकार की जो इज़त से नवाजा जाता था उस चीज़ को दीरे-दीरे करके खतम कर दिया अब चुकी यहाँ पर इज़त जिससे नवाजा जाता था वो खतम किया जा रहा है किसी की आप respect को खतम कर रहे है तो obviously hatred जो है वो यहाँ पर पैदा होने लगी थी और यह जो सबसे बड़ा सच आने लगा था सभी के सामने कि इंडिया को गवर्न कर रहे लोग इंडिया के नहीं है बलकि रादर यह foreign power है जो आकर हमको यहाँ पर कर रहा है गवर्न और साथी साथ बहुत सारे leaders की pension को भी suspend कर दिया गया तो यह सभी कारण मिलकर जो है वो पताते हैं political reasons जिनकी वजह से यहाँ पर क्या हुआ था यह हमारा 1857 का revolt हुआ था चीक है I hope I am clear and now we are talking about the administrative causes administrative causes में अगर आप आएंगे तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि जितने भी हमारे यहां के Indian aristocrats थे aristocrats मतलब कौन होते हैं जैसे कि हमारे यहां bureaucrats होते हैं आज के समय में आप देखो IAS IPS officers कल को अगर let's suppose India में किसी और समराज्य का कबजा हो जाता है और वो आते हैं और फिर IAS IPS officers जो आज इतनी जादा respect इतनी जादा privileges इंडिया में जो है वो feel कर पाते हैं इनको अगर हटा दिया जाए इनके पत से और फिर बोला जाए आपको आम नागरे की तरह रहना है तो obviously इनको यहां पर बहुत जादा बुरा लगेगा तो वही loss of benefits of privileges यहां की aristocratic society के साथ हो रहा था साथी साथ higher administrative posts चाहे वो civil administration में हो चाहे military administration में हो उससे इंडियन्स को हटा दिया गया इंडियन्स को रखा जाता था केवल काई के लिए जैसा कि आपको मैंने बताया भी था कि अगर इंडिया में यह education को promote कर भी रहे थे तो क्यों promote कर रहे थे because उनको चाहिए थे clerks उनको चाहिए थे clerks जिनको अंग्रेजी भाषा आ जाए ताकि जो भी higher administration यहाँ पर हो रहा है उसको जो है lower level पर यह लोग manage कर पाएं इसके लिए जो है यहाँ पर यह चीज़ की जा रही थे चलिए लेट्स मूब अएड नाव यह टॉकिंग अबाउट economic causes economic causes में क्या-क्या दिक्टते आई थी उसकी बारे मैं बात कर लेते हैं कि हमारी economy किस तरह से खराब हो रही थी तो सबसे पहली चीज़ तो economic exploitation हर एक section का हो रहा था जैसे कि मैंने आपको बताया चाहे हमारी industries वो वो grow नी हो रही थी trade and commerce हमारे साथ खराब हो रहा था agriculture जो है वो हमारा poor कर दिया गया था इंडिया को पूरी तरह से de-industrialize किया जा रहा था तो ये सब चीज़ें जो है वो क्या बना रही थी इंडिया को एक तरह से debt-ridden बना रही थी debt-ridden मतलब कि हम चाहके भी जो है flourish नहीं कर पा रहे हैं हम चाहके भी जो है वो better perform नहीं कर पा रहे हैं इसी वजह से यहाँ पर economic issues जो है वो हो रहे थे yes जैसा कि एक सबसे बड़ा example आप लोगों ने यहाँ पर बताया agriculture में that is related to indigo ठीक है indigo में क्या था indigo basically हुआ गया था कि ब्रिडेन रीजन में इंडस्ट्रिलाइजेशन चालू हुआ था इंडस्ट्रिलाइजेशन का मतलब क्या होता है मशीनी करण यानि अब वहाँ पर जो भी काम होगा वो मशीनों से होगा क्योंकि steam engine का invention हो गया था अब चूकी सारी चीजे मशीनों से काम करेंगी तो मतलब mass production किया जा सकता है और mass production करने के लिए हमें raw material तो चाहिए और उसी समय वहाँ पर जो artificial dye color use किया जादा था उसका shortage हो गया जिसकी वज़र से अब उनको चाहिए था कि कोई हो जो की indigo को उगा सके क्योंकि indigo जो है वो सबसे अच्छा color जो है वो छोड़ता है तो ठीक है इंडियन्स को क्या कहने लगे इंडियन्स को compulsorily बोला गया कि आपको अपनी जमीन पर अगर आपकी जमीन को हम बाट देते हैं 20 हिस्सों में एक, दो, तीन, चार, पाँच और ऐसे करते हुए इन टोटल अगर आपके जमीन को हम 20 हिस्सों में बाट दें तो उस 20 हिस्से में से आपको तीन हिस्सों में इंडिगो उगाना पड़ेगा और इसको क्या कहा जाता था तीन कठिया सिस्टम तीन कठिया सिस्टम तो यह तीन कठिया सिस्टम था यह क्या कहता था कि हर 3 upon 20 land पर क्या करना पड़ेगा इंडिगो उगाना पड़ेगा थीक एना सब 3 बटे 20 में उगा भी लिए इंडिगो तो क्या हो गया बागी तो हमारे पास है उसमें क्या अतना इशू हो गया उसमें इशू ये था कि इंडिगो को अगर आप एक बारी उगा देते हो तो जो दूसरी क्रॉप है वो इतनी जादा लान्ड इंफर्टाइल हो जाएगे कि दूसरी क्रॉप येस, absolutely, दूसरी crop की productivity कम हो जाएए, इसलिए farmers ना चाहते हुए भी इसको उगाना पड़ रहा था, तो उनके लिए ये बहुत बड़ा distress था, ठीक है, जी, तो यहाँ आप देख सकते हो, ये था एक economic cost, उसके बाद ruin of the mercantile class, mercantile class मतलब हमारे यहाँ जो Indian trade होता था, commerce होता था, इन सभी पर बहुत ज्यादा tariff लगाया जाता था, कैसे, इसको भी जल्दी समझते हैं, ये देखके तो आप लोग को मज़ा आ जाएगा कि Britishers कितने कमीने इंसान थे, ये Indian territory, ये ब्रिटेन की territory, ठीक है, Indian territory से, पहले ये क्य क्या करते थे, finished goods ले जाते थे, finished goods, अब ये क्या करने लगे, इनके यहाँ पर हो गया, industrialization, industrialization होने का मतलब, कि अब यहाँ पर जो है, सारा का सारा काम कैसे होगा, with the machines, now since everything will be done through machines, तो इस वज़े से, they required what, raw material, तो rather than, rather than, taking the final goods, अब इंडिया से क्या ले जाये जाने लगा, raw materials, ठीक है, बट सर, तब तक हमारे finished goods भी तो जाई रहे थे, तो उसमें लोगों को नुकसान क्या हुआ, नुकसान सुनना अभी, ये जो industrialized goods हैं, ये कैसे बन रहे है, machine से, तो obviously ये faster बन जाएंगे, mass production हो रहा ह ठीक है, यहाँ पर Great Britain है, यहाँ पर भी Britain की ही सरकार है, British Territory of India, यहाँ पर भी किसकी सरकार है, Britishers की सरकार है, अब Britishers का शातिरपना देखना, जब भी कभी कोई foreign country से कोई product हमारे यहाँ पर आता है, तो उस पे हम tariff लगा सकते हैं, tariff उन पर लगाया जा सकता है, ठीक है, तो इन लोग क्या करते थे, कि जो भी वहाँ से goods आ रही हैं, उन पर कोई भी tariff नहीं लगता था, जिसकी वजह से जो good already cheaper है, वो और cheaper हमारे Indian market में पहुँचता था, अब suppose करिये, मैं आप लोगों को बोलता हूँ कि 2500 रुपे की जालर है, एक जो आपको घर में लगानी है, या वही जालर आपको 25 रुपे मिल रही है चाइना की वो आपको लगानी है, मैं कहता हूँ, आप कितने ही बड़े देश भक्त क्यों ना हो, दिल पे हाथ रखके कसम खाके बताना कि आप कौन सी वाली जालर लगाओगे, सोनम के रही चाइना वाली, सर बट क्वालिटी, अरे क्वालिटी वालिटी तो सब में एक्वली है, दिवाली में हमको जालर लगानी लगा कि हम कौन सी लगाओगे, बताओ, सब बोल रहा है 25 वाले, कितने ही बड़े देश भक्त वा, वही चीज यहां होती थी, हमारे कि सर, प्रोडक्ट आ रहे हैं, बहुत ही सस्ते, ठीक है, कोई बात नहीं, चलो, इसको भी हम जेल लेते, बिटिन में तो जाकर हमारे एक्सपोर्ट बिकरे होंगे ना, नए, अब इन्होंने वहां पे क्या शातिर पना किया, वहां पे लगा दिया, इंडिया के फिनिश लगा कर 150 रुपीज का बेच रहे हैं, और इन्हीं के द्वारा बनाया गया प्रड़क्ट जो यहां पर इंडस्ट्री के द्वारा बनाया जा रहा है, वो 100 रुपे का बिख रहे हैं, तो अब वहां के लोग कौन सा प्रड़क्ट खरीदना पसंद करेंगे, 100 रुपीज वा इस तरीके से हमारी जो ट्रेडिशनल हैंडिक्राफ्ट इंडस्ट्री थी, वो पूरी की पूरी डिक्लाइन होने लगी, येस ना ही एक्सपोर्ट में कुछ मिल रहा है, और इंपोर्ट भी हमोनी का गर रहे हैं, ठीक हैं, तो इस तरह से डिस्ट्रक्शन हुआ हमारे इंड इंटेल क्लास में, लैंड पर प्रेशर था, क्यों प्रेशर था लैंड पर कोई बता सकता है, अब देखो हमारे इतने सारे ट्रेडर्स हैं, इतने सारे क्राफ्ट्समेन हैं, अब ये क्राफ्ट्समेन जो हैं, इनका काम नहीं हो रहा है, इनको अब किसी तरह से ट्रेड करन नहीं मिल रहा है, इनका craft में काम नहीं चल रहा है, ये अब handicraft नहीं कर पा रहे, तो अब ये कहां जाएंगे, खाना तो चाहिए ना guys, खाना जाने के लिए हमको कहां जाना पड़ेगा, भीया agriculture में चलते हैं, इसी लिए एक जमीन पर जादा से जादा लोग जो हैं वो agriculture करने लगे, and that is why land पे pressure जो है वो बहुत जादा बढ़ गया, क्योंकि बहुत सारी population, जो पहले urban areas में जाकर काम किया करती थी, वो अब काम नहीं कर पा रही थी, similarly, अब सोचिए, बहुत सुन्दर सी painting बन रही है इंडिया में, ठेके, craftsmen बना रहे हैं, इन painting को खरीदेगा कौन, फ और painting बनाने के बाद मैं ये painting बेच रहा हूँ, 10,000 रुपे की, दिल पे हाथ रखके कसम खा के बताना आप में से कितने लोग ये painting मेरे से खरीदो, एक भी नहीं, क्यों भाई, क्यों नहीं खरीदे रहो, प्यार खतम हो गया, क्या भाई के लिए, अब सोच के देखो, अगर यही painting मैं आपको फिर भी 50 रुपीज की बेचता, तो क्या आप लोग खरीदते हैं, प्राइज अफोर्ड नहीं कर सकती, येस, फिर भी आप खरीदे, तो 50 रुपीज में तो फिर भी खरीद लोगे, लेगन 50 रुपीज क्या मेरा मेहंताना होना चाहिए, इतनी महंगी painting और प्यारी painting बनाने के बाद, नहीं, तो इसलिए अब क्या होता था, कि चूकी हमारे हाँ जो ये painters होते थे, craftsmen होते थे, नकाशी करने वाले होते थे, इनको major कौन protect करके रखता था, उनको major protect करने वाला व्यक्ति जो होता था, वो होता था king, king patronage देता था, ये सब सुन्दा सु पेंटिंग मना के लिए जाते थे, राजाओं की और राजा देखते थे, अरे वा, क्या painting है मेरी, लगा दो यहाँ पर दिवार पे, दे दो इनको इतनी अश्रफिया, तो इनको patronage कौन देता था, राजा देते थे, अरे वा, क्या नकाशी है, काम करो ऐसी नकाशी हमारे महल में भी करो, दे दो इनको इनको अश्रफिया, अब भाई, king जो है, वो patronage देते थे, लेकिन अब तो king ही नहीं है, क्यों, क्योंकि उनको तो subsidiary alliance और doctrine of labs के थायत हटाया जा रहा है, तो क्या इन craftsmen को, क्या इन painters को, कहीं पर अपना market मिलेगा, जहां वो बेच सकते हैं, नहीं, इसी लिए तो पूरी तरह से हमारे हाँ, art and architecture जो है, वो पूरी तरह से खतम होने लगा, and that is why everybody shifted to what, land, and चुकी खुद की जमीन भी नहीं थी, सबके पास तो जमीन थी नहीं, तो फिर वो क्या करने लगे थे, they started living as a landless laborer, याने, आपकी जमीन है, भया हम आपकी जमीन आपसे थोड़ी सी लेते हैं, हम उसमें सिक्मी, आप लोगोंने सुना होगा, जहां पर जमीन जो है, वो क्राय पे ली जाती है, उस पर प्रोड़क्स को लटा दिया जाता है, उस प्रोड़क्स में से थोड़ा सा हिस्सा दे द यह तो आपको पते हैं लगान मुवी सभी ने देखी है तो हमारे यह पर्मरेंट सेटलमेंट समीनदारी सेटलमेंट रयोतवाडी महलवाडी यह सब आने लगें बढ़ यह आपके उत्ता जाता है इंपॉर्टन नहीं है जाता था only the whites were considered to be superior जो whites होते दे केवल उनको ही superior consider किया जाएगा जो whites हैं केवल वही higher post पे जा पाएंगे तो यह social exclusion हमारा on the basis of race हो रहा है फिर social legislation कहने का मतलब कि यहाँ पर जो हमारे Britishers थे उन्होंने कोशिश करी बहुत सारी चीज़ें ऐसी करवाने की जो शायद हमारा समाज उस समय accept करने के लिए तयार नहीं था for example सती प्रथा को खतम कराना for example widow remarriage करवाना भले ही हमको यह चीज़ें आज सही लग रही हैं बट उस समय हमारे समाज को यह चीज़ें सही नहीं लग रही थी उनको लग रहा था ऐसे कि बाहर से कोई व्यक्ति आया है और आने के बाद हमारे इंडिया में आक्रमन करके हम पे जो हैं हमारे traditions को change करने में लगे हुए हैं तो यह चीज़ें जो हैं बहुत ही जादा बुरी तरह से backfire कर रही थी कि हमारे साथ यह चीज़ गलत हो रही है इसके अलावा alienation of the middle and the upper strata of Indians याने अभी तक केवल यह नहीं था कि जो हमारे peasants थे traders थे उनको ही alienate किया गया उनको ह जो हमारे religious men थे जैसे कि पंडिट जी हुआ करते थे मौल भी इस हुआ करते थे पहले इनके पास बहुत superior power हुआ करता था क्योंकि they were considered to be the person who could decipher and read the open issues who can decipher and read the religious texts तो इसलिए इनके पास बहुत superior power था लेकिन अब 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 चुकि Britishers आ गए थे तो इनका power भी कम हुने लगा था and साथी साथ Christianity इंडिया में बहुत तेजी से आ रही थी and Christianity आने की बज़ो से क्या था सर Christianity आने की बज़ो से Hinduism या फिर पाकी religions में conversion जो है वो होने लगा था तो ऐसा लगा कि शायद Britishers जो है वो हम सभी को convert करना चाहते हैं अपने religion में that is Christianity ठीक है I hope I am clear चलिए अब आते हैं जी आगे military causes military causes क्या थे military causes सबसे पहला आया था General Service Enlistment Act इस General Service Enlistment Act के अंतरगत हमको ये पता चला कि Indian soldiers की और British soldiers की salary अलग-अलग होगी अलग-अलग होगी and Indian soldiers को कम salary मिलेगी British soldiers को ज्यादा salary मिलेगी क्या ये कहीं से भी justified नजर आ रहा है बिलकुल नहीं इससे sipoise पे और क्या impact पढ़ रहा था उनको abuse किया जाता था humiliate किया जाता था Indian sipoise भले ही कितनी भी लड़ाई कर ले अपने एक particular rank के उपर यानि सुबदार के उपर वो जाहीं नहीं सकते चाहे कुछ भी हो जाए और वहीं अगर England से कोई fresh recruit आ रहा है तो वो उनकी उपर बैठ र required to bite the end of the cartridge before using it और जो ये end of the cartridges को कहा जाता था कि ये किस से greased है fat of cow and pig से इस वजह से सिपोई जो है यानि कि सेनिक बहुत infuriate हुए और फिर उन्होंने इस mutiny को अंजाम दिया that is the causes of failure कि भाया आखर ये fail क्यों हुआ अगर सब कुछ एतना अच्छा था 1857 में तो fail क्यों हुआ तो सबसे पहले कि कोई एक unified program नहीं था या unified ideology नहीं थी कोई भी एक unified program या unified ideology नहीं थी कि भाई क्यों लड़ रहे हम इनके खिलाफ और उसके बाद अगर हमने बिडिश सिस्टम को हटा भी दिया तो हमारा administration कैसे चलेगा ये कुछ भी decided नहीं था और चुकी एक तो basically unified program या ideology ना होने की वज़े से second unity नहीं थी यूनिटी नहीं थी वाइल सिपोईज और बेंगॉल आर्मी वर revolting some soldiers इन पंजाब इन साउथ इंडिया जो है वो बिटिशर्स की साइट से लड़ रहे थे तो इस तरह से unity हमारे इंदुस्तान में लोगों में थी ही नहीं उस समय, next, lack of support from the educated Indians, जितने modern class थे, इन लोगों के view में जो revolt था, ये backward looking था, पुरानी प्रथा थी जो आप कर रहे हो, इसकी आविशक्ता नहीं है, ऐसा उनका मानना था, उनका मानना था, अच्छे अंग्रेजी की पढ़ाई करवा रहे हैं, देखो बिटिशर् आदमी हैं, हमको administration से कार हैं, ये वो, तो इन चीजों के चलते हैं, उनका ये मानना था, कि हमको यहाँ पर revolt नहीं करना चाहिए, देन, this unity among the leaders, ये मैंने आपको बता दिया, कि जो leaders थे, even उनमें ही unity नहीं दी किसी प्रकार की, क्योंकि वो एक दूसरे के प्रती जैलिस थे, तो at times, खुदी को suspicious की, suspicion की नजर से दिखते दे, and how can we forget, military superiority of the Britishers, बिटिश आदमी की इतनी ज़्यादा सुपीरियर फॉज थी, कि फिर comparison था ही नहीं, there is a question for you guys, question is, आपको ये बताना है, कि जो 1857 का revolt हुआ था, वो किस particular, governor general के time पे हुआ था, correct answer to the question is lord canon, lord canon थे, जिनके कारेकाल के दौरान, ये चीज हुई थी, ठीक है, with this I am signing off, thank you so very much, keep studying, keep growing, playing, check, end.